कहते हैं 5.6 रॉबिन हुड को करीबन 11 लाख लोग सोशल मीडिया पे फॉलो करते हैं मैं आज बहुत दूर से चल के आया हूँ डॉक्टर आमीर काजिम खान को मिलने हैं करीबन आदा घंटा हो गया इनसे बात करते हुए इनसे चर्चा करते हुए कुछ दिन पहले 21 मार्च को मैंने अलकलिनिटी और एसिडिटी पे एक वीडियो बनाया था लेकिन आज एक ऐसी डॉक्टर को मिल रहा हूँ जो खुद वीलचेयर पर है और उन्होंने मुझे आदे घंटे में ऐसी चीजें बताई हैं जो मुझे बड़े-बड़े ऐलोपेथिक डॉक्टर्ज ने नहीं बताई और वो जो पीछे कोने में घंटे हैं न मुस्कुराते हुए इधर वो है राजू राजू के साथ अभी मैं डॉक्टर आमीर की घर की छत पर गया वहां पे मुझे सबसे पहले पता लगा कि एलोवेरा का ढोकोसला क्या होता है और असली एलोवेरा क्या होता है राजू लिक्या आई हो वह से डॉक्टर आमीर बहुत-बहुत-बहुत शुक्रिया आपसे तो चर्चा अभी जारी है लेकिन जो आप natural चीजों से जो आपने ये मिर को aloe vera इन्होंने बताया जो aloe vera पे सफेद दाने होते हैं I don't know if you can say white dots That is the medicinal aloe vera Good for a person like me जिसको खून का cancer है 280 लोग इस वीडियो को live देख रहे हो आप Please इस वीडियो को share करते रहो तो मैं अभी दॉक्टर साब से आप सर आप हमारे दर्शकों को कुछ बताना चाहेंगे These are all middle class people like me क्या कहना चाहेंगे ये जो अभी जिया है aloe vera aloe vera ये बाबर देंसर से See there are hundreds of different varieties of aloe vera but the king of aloe vera is बाबर देंसर जैसे आपने भी बताया उसके पर वाइट डॉट से हां जी और आपने में जो acidity कम करने के लिए एक बहुत ही brilliant solution दिया 8 8 kokum के seeds आम सूल रहता है ना आम सूल को कम दर्शकों इस वीडियो को share कर दो ऐसी धरती के उपर असलियत जन्नत 82 साल की उमर है डॉक्टर आमीर की और ऐसी चीज़ें आपको किसी हस्पताल में कोई डॉक्टर नहीं बताएगा तीन साल में मुझे तो किसी ने नहीं बताई गो हेड़ सर को कम ले ले आठ पीस उसको अच्छे से धो ले कि उसमें नमक लगा रहता है जी नमक जब निकल जाए तो आठ पीस आप एक पानी का ग्लास ले ले उसमें सोट कर दें ओवरनाइट जी और सुबा उसको आप हाथ से मसल दें कोकम को जी और च्छाननी लेके जैसे चाय हम च्छानते हैं और च्छाननी लेके उसको च्छान ले और वह आप पिया आपका एक दिन के अंदर आप पांच दिन करें जिंदगी में आइसे डिटी होईगी नहीं करें दर्शेको मैं कब से कम छे घंटे सफर करके अगर डॉक्टर आमीर काजिम खान के पास आया हूँ तो आप मुझे जानते हो मैं कड़वे सच बोलता भी हूँ फकीर को फकीर बोलने में भी मुझे बहुत फकर होता है तो क्यों सही है ना डॉक्टर साब तो I was इस जेंटलमैं डॉक्टर साब के बारे मैं मुझे एक बहुत ही अजीज मितर ने बताया और उन्होंने कहा कि आप इन से जाके मिलें क्योंकि ये एक naturopath है एक naturalist है और मैंने यहाँ पर डॉक्टर साहब से एक और सवाल भी पूछा कि डॉक्टर साहब ये जो market में ये एक लाग की दो लाग की तीन लाग की पांच लाग की जो titanium और platinum rods की water ionizers मिलते हैं उसके बारे में आपका क्या कहना है कहते हैं वो water की alkalinity बढ मिया में किस-किस की जान बचने वाली है ये आप नहीं जानते तो आपका उन water ionizers के बारे में क्या कहना है जी जीरो कुछ भी नहीं है ये सब सिर्फ जीरो is what he says जीरो प्रॉपरगेंडा है उनको अपने material बेचना है जी बना दिया है by default मगर उसका कुछ है नहीं है जो titanium और platinum जो भी ionizers हैं उससे water की alkalinity वो कहते हैं कि आप measure करके देख लो litmus टेस्ट करके देख लो वो सब करके देख लो जी मगर जो खुदरत ने बनाया है जी उससे बेतर तो नहीं हो सकते वो चाहता तो वो सब करके देखता पर जी जी कोई जरूरत नहीं है और सब चीजों की भी जरूरत होती जी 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 जो वो सब निखाल देगा जब आप इसकी machinery ज़र लगा रहे है उसके अंदर जी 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 तो और natural pathy से related कोई बड़ी कोई simple सी एक दो चीजें अगर आप हमारे दर्शकों को बता सकें एक पूर्णा में मैंने देखा एगा मूलवात बोलते हैं मूलवात मतलब piles piles okay internal external piles जी तो इसके लिए बहुत लाइन लगी रहती जी क्या करना है simple चीज जी एक अंजीर ले लें जी मार्किट से जी अंजीर और एक ग्लास गन्य का जी मगर वो फ्रेश होना चीजिए उसको आपको 10 मिनट के यंदर पी लेना है जी इधर गन्य का रच का कलर चेंज वा और जहर हो गया हो जी तो आप वो अंजीर खाएं जी सुबा जी और एक ग्लास गन्य का रस जी सुबा और शाम जी तीन दिन में piles आपक जड़ से खायब ब्लीडिंग पाइल रहती है इतनी तक्लीफ होती है सब बोलते हो आपरेशन करा लो यह क्यों करा हो जब हम 10 रुपए के अंदर हम ठीक कर रहेंगे पाइल्स का डॉक्टर अमीर काजी खान ने एक 10 रुबे का सिलूशन दिया है जो आपको बड़े-बड़े हस्पतालों में शायद ऑपरेशन कराने के लिए कहा जाएगा आप 400 लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हो और यह आप 400 लोगों का दाइत्व है आपकी जिम्मेवारी है कि आप इस वीडियो को शेयर करके ऐसी ऐसी जगाओं पर पहुंचाएं जहां हर किसी में इंसानियत का फायदा हो इसी किसम की पत्रकारिता करता हूँ और जब मैं आज खुद अपनी रिपोर्ट्स लेके लंबी चोड़ी डॉक्टर आमिर से मिलने आया तो सोचा आप सबके लिए एक वीडियो ही बना दें कुछ और कहना चाहेंगे और एक चीज और है जी कि ये दो टाइम लेना पड़ेगा आपको दिन में एक सुबा और एक शाम जी पांच बजे दुपैर में जी आप सौफ्टो वैक ले ले जी सौफ्टो वैक उसमें चमच पड़ा रहता है दो चमचे अपने एक लास पानी में घोल के उसको जी और व क्या बात है क्या बात है बहुत-बहुत धन्यवार शुक्रिया डॉक्टर साब मुझे एक तो इंस्टेंट सेलूशन देने का वह एलोवेरा का मेरी पीट पे जो दाने हैं दर्शको मैं आपको अभी अपनी पीट के दाने दिखाता हूं राजुभा इदर आना जरा ये फोन ऐसे पकड़ना और एक मिट रुको दर्शको को मेरी पीट के दाने दिखा हूँ अभी आ रहा है मज़र आजू हाँ आ रहा है देखो दर्शको ये तीन साल से जादा होगे मुझे पीट पे ये दाने हुए तो तीन साल होगे मुझे पीट पे ये दाने हुए हुए आज तक ऐसा आराम नहीं आया जितना जो राजु भाई ने डॉक्टर साब के कहने पे मुझे एक एलोवेरा का बीच में से काट के ऐसे लगाया पीट पे मला तो ऐसे लगा कोई जन्नत देख लियो मैंने इतनी धंडक मिली कि क्या बताओं चलो अब ये वीडियो की जिम्मेवारी आप सब के उपर प्लीज शेर दिस वीडियो इंसानियत के तौर पर इस वीडियो को शेर जरूर कर देना थैंक यू सो माच और गॉड ब्लेस अस आउल पाई बाई बाई झाल